हेलो स्टूडेंट्स, और आपको अभी पता चल गया है कि हमारी एफए की एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाली है। आपको पेपर स्टाइल और पेपर पैटर्न सब कुछ मिल गया है। हम्म, तो भी थोड़ा मैं आपको पेपर पैटर्न के बारे में बता दूँ। वैसे तो अच्छे से ही लिखी है। इसमें कोर्स होगा poem one and four and chapter two and three. First विभाग होगा गद्य विभाग, जिसमें filling the blanks, one line answer and four five line answer. फिर सेक्शन बी होगा जो पद्य विभाग होगा। शायद आपकी पेपर स्टाइल में ये मिस्टेक से गद्य है तो ये आप सुधार लेना। पद्य विभाग होगा यानी कि पोयम में से आएंगे, वो होगा MCQs, two three line answer and briefly answer and four five line, five six line answer. फिर ग्रामर में तीन टॉपिक आएंगे, समानार्थी, विरुद्धार्थी और मुहावरे। और लास्ट टॉपिक है निबंध। हम्म, तो ये थी आपकी पूरी पेपर स्टाइल। अब हम हमारे स्कूल के रूल्स के हिसाब से, हम्म, हमारे स्कूल का रूल्स है कि हम पेपर स्टाइल के हिसाब से पूरा रिवीजन लिखते हैं। तो आपको आज ये वीडियो द्वारा रिवीजन सेक्शन वाइज समझाया जाएगा और वही रिवीजन आपको पूरा रिवीजन पार्ट में आपकी हिंदी की बुक में लिखना है। तो हम रिवीजन स्टार्ट करेंगे। पहले हम गद्य विभाग कर रहे हैं, इसलिए चैप्टर टू एंड थ्री का रिवीजन करेंगे। तो गद्य विभाग में पार्ट ए में फर्स्ट है रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। आपको पहले भी बताया कि आपको लेखक के नाम, जन्म तारीख और उसकी मृत्यु की वो साल ये आपको याद रखना है। तो न्याय मंत्री का गद्य का प्रकार, न्याय मंत्री, इसके लेखक का नाम है श्री सुदर्शन जी। इनका जन्म हुआ था 1896 और इनकी मृत्यु हुई थी 1968 में। अभी हम रिक्त स्थान की पूर्ति करेंगे। ये स्टूडेंट्स आपको एमसीक्यू, फिलिंग the blank सब में पूछा जा सकता है, इसलिए एक्सप्लेन किया है। डैश के चरणों में यह घर पवित्र, सॉरी डैश के चरणों से यह घर पवित्र हो गया, हो जाएगा। तो इसका आंसर है अतिथि। दोष निकालना सुगम है, परंतु कुछ करके दिखाना डैश है, यानी कठिन है। डैश मिले तो दिखा दूं कि न्याय किसे कहते हैं, तो इसका आंसर होगा अवसर। सम्राट ने अपने हाथ से डैश उतारकर शिशुपाल को पहना दी, तो इसका आंसर होगा अंगूठी।
धनवीर देखते क्या हो, अपराधी को डैश करो। तो इसका आंसर होगा गिरफ्तार। अभी हम चैप्टर थ्री करेंगे स्टूडेंट्स। चैप्टर थ्री है क्या निराश हुआ जाए, जिसके लेखक है हरिप्रसाद द्विवेदी जी। उनका जन्म हुआ था नाइनटीन सेवन में और मृत्यु हुई थी नाइनटीन सेवेंटी नाइन में। सबसे पहले फिलिंग द ब्लैंक्स यानी कि रिक्त स्थान। हर व्यक्ति डैश की दृष्टि से देखा जा रहा है। यहाँ पर संदेह लिखा है, अगर ये समझ में नहीं आता है, पहले शायद संदेश था बट वो मिस्टेक हो गई थी, तो संदेह है तो इसलिए यहाँ पे लिख के बताया गया है। तो हर व्यक्ति संदेह की दृष्टि से, इसका आंसर होगा डैश का संदेह। डैश केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी है। इसका आंसर है सच्चाई। भारतवर्ष ने कभी भी डैश वस्तुओं के संग्रह को बहुत अधिक महत्व नहीं दिया। इसका आंसर होगा भौतिक। आदर्शों को मजाक का विषय बनाया गया और संयम को डैश मान लिया गया। तो आंसर होगा दकियानुसी। अच्छाई को उतना ही रस लेकर उजागर न करना और भी बुरी बात है, और भी बुरी बात है। सॉरी, इसमें ऐसा होगा, डैश को उतना ही रस लेकर उजागर न करना और भी बुरी बात है। तो इसका आंसर होगा अच्छाई। स्टूडेंट्स, आपको पहले भी बताया, वापस से बताती हूँ कि जितनी भी ब्लैंक्स मैंने आपको एक्सप्लेन की है वो सारी ब्लैंक्स आपको रिवीजन में आपकी हिंदी की बुक में लिखनी है। इसलिए ये हमारी स्कूल का रूल्स है, इसलिए सबको कंपलसरी लिखना है। अस्तु।